Maharashtra CM पद को लेकर अभी तक सस्पेंस बना हुआ है। अभी तक महाराष्ट्र का सीएम कौन बनेगा इसका जवाब नहीं मिल पाया है। हालांकि इन सबके बीच Devendra Fadnavis का नाम सबसे ज्यादा आगे सीएम रेस में चल रहा है। महाराष्ट्र में नए मुख्यमंत्री का शपथ ग्रहण दिसंबर के पहले हफ्ते में होगा, ये लगभग तय है, लेकिन राज्य का मुख्यमंत्री कौन होगा उसका नाम अब तक सामने नहीं आ पाया। महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव में Mahayuti गठबंधन की जीत के बाद से बयान लगातार आ रहे हैं, जो बता रहे हैं कि सीएम के नाम पर मुहर संगठन लगाएगा, जो शीर्ष नेतृत्व का निर्णय होगा वो मंजूर होगा। दावा किया जा रहा है कि बीती रात दिल्ली में गृह मंत्री Amit Shah के आवास पर तीन घंटे चली बैठक में भी इस सवाल का जवाब नहीं मिल पाया कि महाराष्ट्र का मुख्यमंत्री कौन होगा। सीएम के नाम पर अभी भी सस्पेंस बना हुआ है। ऐसे में सवाल है कि चुनाव के परिणाम आने के बाद कितने दिनों में मुख्यमंत्री को शपथ लेनी अनिवार्य है, अगर ऐसा नहीं होता है तो क्या होगा? तो आइए इन सवालों के जवाब इस वीडियो में जानने की कोशिश करते हैं। दरअसल सुप्रीम कोर्ट के एडवोकेट आशीष पांडे कहते हैं कि चुनाव के परिणाम सामने आने के बाद कितने दिनों में सीएम पद की शपथ अनिवार्य है। भारत के संविधान में इसको लेकर कोई स्पष्ट नियम नहीं है, लेकिन विधानसभा का कार्यकाल पांच साल का जरूर होता है। महाराष्ट्र में विधानसभा का कार्यकाल इसी नवंबर के अंतिम हफ्ते में पूरा हो जाएगा। महाराष्ट्र में विधानसभा कार्यकाल इसी नवंबर के अंतिम सप्ताह में यानी कि पूरा हो गया है। आमतौर पर किसी भी राज्य में विधानसभा चुनाव के परिणाम आने के बाद यानी कि एक से सात दिन के अंदर ही मुख्यमंत्री के नाम की घोषणा हो जाती है या फिर शपथ ग्रहण की प्रक्रिया भी संपन्न हो जाती है। एडवोकेट आशीष पांडे कहते हैं कि अगर कोई पार्टी सरकार बनाने का दावा नहीं करती है तो ऐसी स्थिति में राज्यपाल सबसे ज्यादा मत जीतने वाली पार्टी को सरकार बनाने के लिए कहते हैं। अगर सबसे ज्यादा मत जीतने वाला राजनीतिक दल राज्य में सरकार में बनाने में असमर्थ होता है तो राज्यपाल दूसरी सबसे बड़ी पार्टी को सरकार बनाने का न्योता दे सकते हैं। अब जान लेते हैं कि आखिर सरकार ना बनने पर राज्यपाल के पास क्या-क्या अधिकार होते हैं। अगर राज्य में सरकार बनने में ज्यादा देरी होती है तो राज्यपाल के पास यह अधिकार जरूर होता है कि वो राष्ट्रपति शासन लागू करने के लिए सिफारिश कर सकते हैं। ऐसी स्थिति को राज्य आपातकाल या संवैधानिक आपातकाल भी कहा जाता है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद तीन सौ छप्पन कहता है राष्ट्रपति शासन तब लगाया जाता है जब राष्ट्रपति राज्यपाल से रिपोर्ट प्राप्त होने पर या आश्वस्त हो जाते हैं कि राज्य में सरकार संविधान के प्रावधानों के तहत संचालित नहीं की जा सकती। शुरुआती दौर में राष्ट्रपति शासन छह महीने के लिए वैध होता है, लेकिन जरूरत पड़ने पर इसे छह महीने से ज्यादा तीन साल के लिए भी बढ़ाया जा सकता है। महाराष्ट्र के मामले में ऐसी स्थिति नहीं दिखाई दे रही, लेकिन दावा किया जा रहा है कि मुख्यमंत्री का नाम अगले दो दिन में सामने आ जाएगा। अब ऐसे में देखना दिलचस्प होगा कि महाराष्ट्र में सबसे चर्चित Eknath Shinde या Devendra Fadnavis से कौन से एक मुख्यमंत्री जो है बनता है। हालांकि यहाँ Eknath Shinde की बात करें तो Eknath Shinde ने यह साफ कर दिया है कि बीजेपी चाहे किसी को भी सीएम जो है बना सकती है, हालांकि या फिर कोई नया चेहरा जो है बीजेपी चुनती है। तो फिलहाल इसको लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, आपको क्या लगता है कि महाराष्ट्र का अब अगला नया सीएम कौन होगा? आप अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। धन्यवाद।
News Nation अब व्हाट्सएप पर। खबरों के ताजा अपडेट के लिए News Nation के इस क्यूआर कोड को स्कैन करें।